ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं बिहार की सियासत की, जहां WaqfBoard को लेकर केंद्र में BJP की जो सरकार है उसने आगे की जो रणनीति तय की है उस पर बिहार के उनके सहयोगी, जिनकी बदौलत केंद्र में उनकी सरकार बरकरार है, उसका रुख, उसके विचार कुछ हिलते डुलते नजर आ रहे हैं। वक्फ से जुड़े संशोधन प्रस्ताव पर संसद में तो JDU के सांसदों ने अपनी स्थिति स्पष्ट कर दी थी, लेकिन यहां बिहार में जो मुस्लिम JDU नेता हैं उनके सुर कुछ अलग सुनाई दिए थे। और बिहार में चूंकि अगले साल चुनाव है तो ऐसे में चुनाव पर इसका असर ना पड़े, ऐसे में JDU अपने मुस्लिम नेताओं के साथ मंथन कर रही है। वक्फ संबंधित बिल पर पार्टी का क्या रुख संसद में होना चाहिए, इस पर बातचीत चल रही है। क्या बताया जा रहा है ये हम समझने का प्रयास करेंगे।
चला गया ना सब अर्थ जेपीसी में भेजने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने भिजवाया था। ये बात लोगों को मालूम नहीं है कि जब हम लोग, हम लोग जाके मिले थे, अ, अ, मुख्यमंत्री से, तो फौरन लालन बाबू से बात किया, विजय, अ, क्या नाम है, संजय झा जी से बात हुई, फिर जेपीसी में जाने की बात है। अब जेपीसी उसको फैसला करेगा, उसके बाद देखा जाएगा। हमारी बात वो बड़ी इत्मीनान से लालन बाबू ने सुना, कहा कि जो भी कमी है उसके आगे बात हम करेंगे।
माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देशानुसार आज ये बैठक हुई। उनकी इच्छा है कि अमेंडमेंट बिल 2024 जो आया है, इसमें थोड़ा सा जितनी भी हमारी, हमारी तंजीमें, हमारी अकलियती समाज को जहाँ जहाँ ऑब्जेक्शन है उसको दूर किया जाए।
इनिशिएटिव पे पूरी पार्टी, पार्टी के जितने सीनियर लीडर हैं सब लोग बैठे और सब लोगों ने बहुत सीरियसली लिया है कि जो कुछ भी इसमें अमेंडमेंट हो सकता है, जो नुकसानदेह पार्ट है उसको हम लोग हटाएंगे। और जेपीसी बिहार भी आएगी, बिहार के लोगों से मिलेगी, बात करेगी, नोटिफिकेशन होगा और सब कुछ होगा।
जेपीसी जो उसमें हम लोग जो मेंबर है हमारे पार्टी की तरफ से उस कमेटी में हमारी पार्टी रखेगी। आप जानते हैं कि हमारी सरकार की प्राथमिकता रही है अल्पसंख्यक समाज के हितों के लिए। हमारी सरकार, हमारे नेता, हमारी पार्टी लगातार संवेदनशील रहा है, उसके हितों के हम लोग हमेशा सोचते रहे, हमारी पार्टी सोचती रही है। तो और विशेष रूप से हम लोग बताएंगे, हम लोग फिर चर्चा करेंगे।
सत्ताधारी खेमे का कहना है कि ये मुस्लिमों के विरोध में कुछ नहीं किया जा रहा है, बल्कि मुस्लिम समुदाय में सभी को उनका हक मिले, उनके साथ उनका हित जुड़े, इस कोशिश में संशोधन की कवायद हो रही है। लेकिन विपक्ष से जिस तरह से प्रचारित कर रहा है उसका फायदा ये होगा कि विपक्ष मुस्लिम वोटों को सत्ता विरोधी लहर से जोड़ पाएगा। सहयोगी आशुतोष हमारे साथ जुड़ेंगे। सबसे पहले तो इस बैठक को लेकर क्यों आवश्यकता पड़ी इस मुद्दे पर, यह समझना चाहेंगे आशुतोष।
नहीं, सबसे बड़ी बात यह थी कि आ, संसद में जब ललन सिंह केंद्रीय मंत्री पक्ष रख रहे थे, अपना JDU का पक्ष रख रहे थे वक्फ संशोधन अधिनियम पर, तो हमें उम्मीद थी कि ललन सिंह चूंकि बैठक को लीड कर रहे थे तो ललन सिंह इस मामले पर कुछ जानकारी देंगे, लेकिन ललन सिंह ने कोई जानकारी नहीं दी। उन्होंने कहा कि आप उमेश कुशवाहा से पूछिए, और जब हम लोग उमेश कुशवाहा के पास गए तो उनका कहना था कि आप मोहम्मद इरशादुल्लाह हैं, सिया वक्फ सुन माफ कीजिएगा सुन्नी WaqfBoard के चेयरमैन हैं, आप उनसे बात कीजिए। कुल मिलाकर ये मामला था कि एक तरफ जब ललन सिंह ने सदन के अंदर संसद में जब ये कहा कि नहीं ये जो अधिनियम है ये मुसलमानों के पक्ष में है, तो उसके बाद से विपक्ष ने हमला शुरू कर दिया और JDU की मंशा पर सवाल खड़े कर दिए। पिछले दिनों याद होगा आपको कि आरजेडी ने एक मीटिंग की थी अल्पसंख्यक नेताओं की, और उसमें तेजस्वी यादव भी पहुंचे थे और उन्होंने साफ तौर पर इसी बिल को लेकर के JDU की मंशा पर, BJP की मंशा पर सवाल खड़े कर दिए थे। आरजेडी ने पूरी तरीके से घेर लिया था JDU को। चूंकि जिस वोट बैंक को लेकर के सियासत कांग्रेस करती है, आरजेडी करती है, कहीं ना कहीं उस वोट बैंक को लेकर सियासत JDU भी करती है। अब मसला वोट बैंक को एकजुट रखने का है, ये चुनौती अभी JDU के सामने आ गई है। और ललन सिंह के बयान के बाद कहीं ना कहीं JDU पूरी तरीके से डिफेंसिव मोड में आ गई थी, क्योंकि संगठन में जो अल्पसंख्यक नेता थे वो काफ़ी नाराज़ दिख रहे थे, उनके स्टेटमेंट भी सामने आ रहे थे और उसके बाद ये प्रेशर था, मजबूरी थी कि उन तमाम संगठनों से जुड़े नेताओं को बुलाया जाए, बैठाया जाए, जो विद्वान हैं उनको एक मंच पर बैठाया जाए, उनकी बातों को सुना जाए कि आखिर क्या परेशानी है उन्हें, किन किन प्रावधानों को लेकर के वो चाहते हैं कि इसमें संशोधन हो। तो इन तमाम चीज़ों को सुना गया है और स्वाभाविक तौर पर लगभग एक घंटे के आसपास मीटिंग चली और इस मीटिंग में सबकी राय ली गई है और ये कहा गया कि आने वाले समय में जो भी जेपीसी की मीटिंग होगी उस मीटिंग में इन तमाम मुद्दों को JDU की तरफ से रखा जाएगा। तो एक डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश JDU की तरफ से की गई है। अब JDU इस पूरे मामले पर में कितना सफल हो पाती है ये तो आने वाला समय बताएगा।
लेकिन विपक्ष ने इस मुद्दे को भुनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी। JDU इस पर अपना रुख साफ सार्वजनिक मंच पर क्यों नहीं कर रहा? आपने कहा कि मैंने चार नेताओं से पूछने का प्रयास किया कि बैठक का एजेंडा क्या है, क्या बातचीत हुई, लेकिन वो टालते चले गए। क्या ये चुप्पी कुछ इशारा कर रही है?
नहीं, बिल्कुल JDU नेताओं को कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि जो तुरंत जो पॉजिटिव बिल को लेकर के जो पॉजिटिव बयान ललन सिंह की तरफ से आया उसका कहीं ना कहीं नुकसान हो सकता है। और यही वजह रही कि एक मीटिंग बुलाई गई JDU ऑफिस में और ख़ास तौर पर ललन सिंह को बुलाया गया उस मीटिंग में, क्योंकि ललन सिंह का जो स्टेटमेंट था, ललन सिंह पार्टी के सीनियर नेता हैं और उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि मैं सदन में अगर बयान दे रहा हूं तो वो JDU का प्रतिनिधित्व कर रहा हूं, क्योंकि अभी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार हैं। नीतीश कुमार के कहने पर यह मीटिंग रखी गई और नीतीश कुमार के कहने पर ललन सिंह खुद उस मीटिंग में शामिल हुए और उन्होंने एक पूरी बातों को सुना। अपना जो कहना था तो वो पहले भी कह चुके थे और इसमें भी उन्होंने इस बात की जानकारी दी कि कहीं कोई नाइंसाफ़ी नहीं होगी, लेकिन जो फीडबैक लेना था, जो ऐसा लग रहा है मुस्लिम संगठनों को कि कुछ गड़बड़ी है, उनके हितों की रक्षा नहीं हो पाएगी, तो वो फीडबैक ले चुके हैं। अब आने वाले समय में जो भी जेपीसी की मीटिंग होगी उसमें अपनी बात रखी जाएगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि विपक्ष की तरफ से पूरे मामले को कैश करने की कोशिश की जा रही है। ये ज़रूर विपक्ष मानता है कि जो अल्पसंख्यक वोट बैंक है वो कहीं ना कहीं उनके साथ है।
लेकिन आशुतोष, अगर आप सार्वजनिक मंच पर बातें नहीं रखेंगे तो विपक्ष तो इसे भुना लेगा ना अपने हित में।
नहीं, ये तो विपक्ष की तरफ से ये कोशिशें जारी हैं। अब देखना होगा कि आपको याद होगा कि विजय चौधरी, ललन सिंह के बयान के बाद विजय चौधरी का स्टेटमेंट आया। विजय चौधरी को ये स्टेटमेंट देना पड़ा कि जो बिल आ रहा है उसमें उसका जेपीसी में जाना ये बिल्कुल सही है और हम लोग भी यानी JDU भी चाहती थी कि मामले को जेपीसी में ले जाया जाए। जो भी जिस स्तर पर समीक्षा होनी चाहिए वो समीक्षा हो। समीक्षा समीक्षा में जो भी पक्ष वाले लोग हैं वो अपनी राय रखें, जिन्हें आपत्तियां हैं वो भी अपनी राय रख सकते हैं और बीच का रास्ता निकले। तो कहीं ना कहीं एक जो स्टेटमेंट संसद के अंदर ललन सिंह का आया उसको लेकर के JDU में काफ़ी नाराजगी थी और ये भी माना जा रहा था कि वोट बैंक पर इसका असर पड़ सकता है। तो ऐसे में एक बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की गई है। अब इस कोशिश के बाद, क्योंकि जो नेता निकले, क्योंकि सिया WaqfBoard, सुन्नी WaqfBoard दोनों के चेयरमैन वहां पर मौजूद थे, जो अल्पसंख्यक समुदाय को लीड करते हैं जो संगठन, उनके प्रतिनिधि वहां पर मौजूद थे। तो स्वाभाविक बात है कि एक आम राय बनाने की कोशिश की गई है और फीडबैक लेकर के जो आपत्तियां होंगी उन आपत्तियों को दिया जाएगा। अब उन आपत्तियों को कितना एक्सेप्ट करती है केंद्र सरकार, कितना अमेंडमेंट होता है, ये देखने वाली बात होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद आशुतोष इन तमाम बातचीत और जानकारी के लिए। तो अभी हाल ही में ईद के मौके पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इन तमाम नेताओं के घर जाकर सेवैया खा कर लौटे हैं, लेकिन उन सेवैयों की मिठास कहीं इस वक्फ संशोधन बिल को लेकर न कम हो जाए, ये सुनिश्चित किया जाना जरूरी है। और JDU इस कोशिश में लगा हुआ है। जेपीसी में बिल गया है, वहां अगर संशोधन के प्रस्ताव की आवश्यकता होगी तो JDU की ओर से रखा जाएगा। इसलिए तमाम अल्पसंख्यक नेताओं को, अल्पसंख्यक समुदाय के प्रतिनिधियों को बुलाकर इस पर खुलकर बातचीत की गई है। इससे जुड़ी जानकारी आपको आगे देते रहेंगे। फिलहाल इतना ही। News Room Live में kashish news पर खबरों का सिलसिला चलता रहेगा। देखते रहिए kashish news.